हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Rathore electric work centre YouTube channel. दोस्तों, आज मेरी शॉप पर यह 14 इंच का CRT TV repair होने के लिए आया है। दोस्तों, यह काफ़ी ज़्यादा पुराना CRT TV है जो कि मेरी शॉप पर रिपेयर होने के लिए आया है। चलिए हम इसे खोलते हैं। दोस्तों, इसका सीआरटी बोर्ड ख़राब हो गया है क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा मॉइस्चर है, डस्ट इसमें लगा हुआ है। इसी वजह से दोस्तों इसके रेजिस्टेंस, इसमें जो कैपेसिटर लगे होते हैं तो इसमें काफ़ी ज़्यादा रेजिस्टेंस बन रहा है और इसमें मॉइस्चर डस्ट होने की वजह से यह काम नहीं कर रहा है। तो सीआरटी बोर्ड हम किस प्रकार से चेंज करते हैं आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा, तो आप वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखें। दोस्तों, किस प्रकार से सीआरटी इस पिक्चर टू को हम डिस्चार्ज करते हैं हम आपको बताते हैं। दोस्तों, एक मल्टीमीटर की प्राप को हम अर्थ कर लेते हैं और अब हम दोस्तों इसके इस ईएसटी कैप को इस प्रकार से प्रोब लगाकर डिस्चार्ज कर लेते हैं। दोस्तों, पिक्चर टू को डिस्चार्ज करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि यह एक कैपेसिटर होता है और चार्ज हो जाता है और हमें झटका लगने का डर रहता है। तो दोस्तों, पिक्चर टू को हमें डिस्चार्ज कर लेना चाहिए। अब दोस्तों, इसके पिक्चर टू के इस कैप को जहां हम लगाते हैं, ईएसटी का कैप जहां लगाते हैं वहां पर काफ़ी ज़्यादा मॉइस्चर रहता है। तो दोस्तों, हम उस पर इंसुलेशन लगाकर इस प्रकार से उसे ठीक कर लेते हैं। दोस्तों, यह इसका नया Kit है जो कि ली कंपनी का है। दोस्तों, नया यह बोर्ड है। इसमें दोस्तों दो बोर्ड साथ में आते हैं, तो एक यह रहा और यह एक इसके अंदर रखा हुआ है। दोस्तों, इसमें यह केबल वायर, इसमें यह पैनल बोर्ड और इसके साथ दोस्तों यह एल ओ फिफ्टी सेवन रिमोट भी मिलता है। तो दोस्तों, इसमें इस प्रकार से इसकी वायरिंग होती है। दोस्तों, काफ़ी अच्छा बोर्ड है और इसके साथ दोस्तों हमें यह रिमोट मिला है और इसमें यह केबल वायर हैं और यह इसका पैनल है जिसमें कि आईआर सेंसर और इसमें माइक्रो स्विच लगे होते हैं। तो दोस्तों, हम चलिए सबसे पहले इसके योक कॉइल के कनेक्शनों को करेंगे। तो इस प्रकार से इसके कनेक्टर को लगा लेते हैं। दोस्तों, योक कॉइल में हम वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल सेक्शन के कनेक्शनों को करेंगे। दोस्तों, वर्टिकल सेक्शन में हम येलो और ग्रीन वायर लगाएंगे और हॉरिजॉन्टल सेक्शन में रेड और ब्लू वायर को लगाएंगे। दोस्तों, वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल वायर की पहचान मैं आपको बता देता हूं। हॉरिजॉन्टल सेक्शन और वर्टिकल सेक्शन का जो कनेक्टर होता है, जिसमें दोस्तों दो कनेक्टर पास में होते हैं, वहाँ पर दोस्तों वर्टिकल सेक्शन के वायर निकलते हैं और जहाँ पर दोस्तों कनेक्टर की दूरी अधिक होती है वहाँ से हॉरिजॉन्टल सेक्शन के वायर निकलते हैं। दोस्तों, यदि चित्र उल्टे दिखाई देते हैं तो हम वर्टिकल सेक्शन के वायर को आपस में बदल देते हैं तो सीधे देखने लगते हैं। अब दोस्तों चलिए हम इस ई एस टी के कैप को इस प्रकार से पिक्चर टू पर सेट कर लेते हैं। तो दोस्तों ई एस टी के कैप को हमने लगा लिया है। अब दोस्तों हम इसके बेस को लगाएंगे। दोस्तों यह पतली गन का ई एस टी है, तो दोस्तों इसमें मोटी गन का बेस लगा हुआ है। तो दोस्तों हमें बेस को चेंज करना पड़ेगा। तो दोस्तों हम इस मोटी गन के बेस को बाहर निकाल लेते हैं और इसमें हम पतली गन के बेस को लगाएंगे। तो दोस्तों चलिए हम जल्दी से इसके मोटी गन के बेस को बाहर निकाल लेते हैं। दोस्तों पिक्चर टू को डिस्चार्ज करना बहुत ही ज़रूरी है। पिक्चर टू को दोस्तों हम बहुत ही आसानी से डिस्चार्ज कर, कर सकते हैं, आपने देख लिया है। दोस्तों मैंने इसके बेस को बाहर निकाल लिया है। अब दोस्तों हम इसमें यह पतली गन का बेस इस प्रकार से लगाते हैं और इसे सोल्डिंग कर लेते हैं। दोस्तों यदि आप पहली बार मेरे यूट्यूब चैनल पर आए हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन को प्रेस करें। दोस्तों चलिए हम इस बेस की सोल्डिंग कर लेते हैं। दोस्तों कनेक्शनों को बड़ी ही ध्यानपूर्वक करना चाहिए। यदि आप इलेक्ट्रिक का काम सीखना चाहते हैं तो जो इलेक्ट्रिक का काम जानता है उसे आप साथ में रख सकते हैं और काम सीख सकते हैं। दोस्तों अब हम इसके इस वायर को निकाल लेते हैं जो कि ई एस टी का वायर है। अब हम इस पतली गन के इस बेस पर इस प्रकार से इस वायर को लगाकर सोल्डिंग कर देते हैं। दोस्तों यह फोकस का वायर होता है जो कि ई एस टी के कंट्रोल बटन से हम इसे कम ज़्यादा करते हैं। तो देखिए इस प्रकार से हमने इसे लगा लिया है। अब चलिए दोस्तों हम बेस को इस प्रकार से पिक्चर टू की इस नॉब पर, गन पर इस प्रकार से सेट कर लेते हैं। अब दोस्तों हम इसके अर्थिंग को करेंगे। दोस्तों यह अर्थिंग को करना बहुत ही ज़रूरी है। दोस्तों यदि हम इसकी अर्थिंग को नहीं करेंगे तो हमारा मेन आईसी या वर्टिकल आईसी ख़राब होने का डर रहता है। तो दोस्तों पिक्चर टू को अर्थ करना बहुत ही ज़रूरी है। अब चलिए दोस्तों हम इसके एसी सप्लाई के कनेक्टर को लगा लेते हैं। दोस्तों एसी सप्लाई का कनेक्टर फ्यूज जहां लगा होता है उसके पास वाला होता है। दोस्तों जहां पर पीटीसी और एनटीसी लगा होता है वहां पर योग कॉइल के कनेक्शनों को दिया जाता है। तो चलिए हम इसकी एसी सप्लाई के कनेक्शन को इस प्रकार से कर लेते हैं और कनेक्शनों को करने के बाद दोस्तों हम इसे अच्छी तरह से टेपिंग करेंगे, क्योंकि यहाँ पर सिक्योरिटी का विशेष ध्यान देना चाहिए। यहाँ पर टेपिंग करना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि हम यहाँ पर एसी सप्लाई को देते हैं। तो दोस्तों मैंने टेपिंग कर ली है। अब चलिए दोस्तों हम इसके साउंड के कनेक्शनों को कर लेते हैं। तो देखिए एक कनेक्टर हमारा सही इसमें लग गया है। अब दूसरा कनेक्टर दोस्तों हम इसमें नया लगाएंगे। चलिए अब हम इसके कनेक्शनों को भी कर लेते हैं। तो चलिए अब हम इसके कनेक्ट कनेक्टर को इस प्रकार से छीलकर इसके साउंड में सोल्डिंग कर लेते हैं। तो दोस्तों मैंने दोनों वायर को इस प्रकार से साउंड में लगाकर सोल्डिंग कर दी है। तो दोस्तों मैंने साउंड के कनेक्शन लगा दिए हैं। यह दोस्तों इसके पैनल के कनेक्शन हैं। दोस्तों इसमें I R I R sensor और इसमें दोस्तों माइक्रो स्विच जहां लगे होते हैं उसके कनेक्शन रहते हैं। तो दोस्तों मैंने इसे सीरीज बोर्ड में लगाया है और देखिए पैनल का यह इंडिकेशन जलने लगा है। अब चलिए दोस्तों हम इसकी पिक्चर को भी आपको दिखा देते हैं। तो दोस्तों टीवी पर देखिए ली कंपनी का यह ऑडियो वीडियो बोर्ड इसमें लगा है और दोस्तों इस कंपनी का यह रास्टर भी पिक्चर टू पर दिखने लगा है। अब चलिए दोस्तों हम इसके फोकस को भी एडजस्ट कर लेते हैं।
तो दोस्तों इस प्रकार से यह सेट हो जाता है। अब चलिए दोस्तों हम इसके ऑडियो वीडियो कनेक्शनों को भी आपको दिखा देते हैं। यह दोस्त-, दोस्तों इसमें ऑडियो वीडियो के भी कनेक्शन दिए जाते हैं। तो दोस्तों मैंने इसकी वायरिंग भी इस प्रकार से कर ली है।